आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पे अस्ते ही विडियो आते रहेंगे रसिया बालम और कुआरी कनिया की अदूरी प्रेम कहानी इनकी प्रेम कहानी को लेकर यह मान्यता है कि रसिया बालम आबु परवत में मजदूरी करने आया था कई उसे सीव का रूप भी मानते है और राजकुमारी को देवी का रूप इसलिए इनकी यहां मंदिर भी है राजकुमारी को उससे प्यार हो गया राजा ने दोनों की साधी के लिए एक सरत रखी कि यादी एक रात में बीना किसी ओजारों के यादी कोई जिल खोद देगा तो उसकी बैटी की साधी व उससे करा देगा इस पर रसिया बालम ने एकी रात में नकी जिल को खोड़ डाला और राजा के पास जाने लगा लेकिन राजकुमारी की मान नहीं साथी थी कि उसकी साधी उससे हो एसी मान्यता है कि राजकुमारी की मान ने रात में ही मूर्गे की आवाज निकाल दी और रसिया बालम को लगा कि वह स्रत हार गया है जब वह अपने प्राण त्यागने लगा तो उसे राजकुमारी की मा की सड़ यंतर के बारे में पता चला और उन्होंने स्राप दे दिया इसके बाद पेले राजकुमारी की मा और बाद में राजकुमारी दोनों पत्तर के बन गए तब से लेके आज तक पत्तर ही बने हुए है गुरू माराज कहते है कि स्यार यूग खतम होने के बाद वापिस वीवा होगा